मैंने इसके पापा से छुप के अपना जो है तीस तारीख को ही बीटा एच सी जी करा लिया, दो दिन पहले, तीस और इकतीस बीच में थी, एक को होना था और वो positive आ गया। अब भाई मेरे को इतना खुश हो, मैं इतनी खुश हो रही, अब मैं शेयर भी नहीं कर सकती, वो कहेंगे कि तूने पहले क्यों कराया। मैंने जैसे तैसे करके अपनी खुशी को दबा के रखा और एक तारीख को जब दोबारा हुआ तो मेरा वो डबल से भी ज़्यादा आया। उस टाइम पे इसके पापा ऑफिस थे। जैसे ही मेरे मेरी रिपोर्ट आई, इन्होंने मेरे को बोला हुआ था कि जैसे ही रिपोर्ट आए तो मुझे बताना कि, तो भाई एक तारीख को जो है मेरी रिपोर्ट आई। रिपोर्ट आते ही मैंने ऑफिस में थे, ऑफिस में इनको फ़ोन किया तो मुझे रोना आ गया। मैं जैसे ही रोई ये समझ गए कि मतलब मेरा रोना, वो दूर बैठे थे फिर भी समझ गए कि मेरा रोना कौन से वाला है, positive वाला है negative वाला है। वो कह रहे पुन्नू it's positive ना, मैंने कहा हाँ it's positive. और मतलब इतनी ज़ोर से चिल्लाए ऑफिस में, thank you God बोला इन्होंने बहुत ज़ोर से चिल्ला के। और ये कह रहे ठीक है मैं घर आ रहा हूँ। फिर जब ये घर आए तो मतलब हम दोनों बहुत खुश थे, बहुत खुश थे। फिर हम जानवी को बताना चाह रहे थे बट वो वहाँ पे थी और हमने ये प्लान किया था कि अगर positive होगा तो हम थ्री मंथ्स किसी को बताएंगे नहीं, पहले थ्री मंथ्स जो भी रहेगा। आ, तो फिर हमने जानवी को मतलब चुपचाप से एक दिन फ़ोन किया, मेरे से नहीं रहा गया। सात दिन बाद मैंने जानवी को फ़ोन किया छः सात जनवरी को कि जानवी ऐसे ऐसे मैंने कराया था। कह रही मम्मा आपने बताया भी नहीं, I V F कराया, मेरे को इसीलिए मामू के घर भेजा था। और वो बहुत खुश हुई, मतलब बहुत खुश हुई। और कह रही मम्मा मैं अपनी खुशी यहाँ पे ना आप जाहिर भी नहीं कर सकता हूँ, आप कह रहे हो किसी को बताना नहीं है, मैं क्या करूँ। फिर उसकी छुट्टियाँ यूजुअली हरियाणा में तेरह चौदह तारीख तक होती है, जब तक संक्रांति होती है। उसकी छुट्टियाँ ख़त्म होने वाली थी। भाई मेरा आ गया था शिप से, तो हमने बोला कि भाई तू छोड़ के जा इसको। और जब भाई आया तो भाई को पता नहीं था, बट इनका इन, इन्होंने मेरे को बोला कि पहले मंथ तू है जो बेड रेस्ट पे ही रहेगी वो, क्योंकि थोड़ा सा इतनी मुश्किलों के बाद हमें ये सब मिला है, तो मैं तेरा पूरा ध्यान रखूँगा और तेरे को कोई काम वाम नहीं करने दूँगा, तू बेड पे रहना आराम से, कुछ नहीं करना है कि कुछ भी negative हो जाए इस वजह से। इन्होंने मेरे को फुल बेड रेस्ट दिया हुआ था उस टाइम पे। तो भाई भाभी सब लोग आए एंड मैं पूरे दिन बेड पे रहती थी, काम ये करते थे। भाई ने एक दिन देखा, दो दिन देखा, तीसरे दिन देखा, फिर उसने ना चौथे दिन पूछ ही लिया कि एक बात बता, मैं इतने दिन से नोटिस कर रहा हूँ, तेरी ऐसी क्या तबीयत ख़राब है कि तू, सुनील जी सारा काम कर रहे हैं और तू पूरे दिन बेड पे पड़ी रहती है, या फिर तेरी भाभी काम कर रही है जब से भाभी आई है और सुनील जी उसकी हेल्प करा देते हैं तेरी भाभी की, और तू काम क्यों नहीं करती है, ये बता मेरे को। फिर मेरे को लगा कि चल भाई अब भाई को बता देना चाहिए कि मेरे लिए तो देखो मेरा भाई सब कुछ था उस टाइम पे, उसने हमारी बहुत हेल्प की है हर चीज़ में।
तो मैंने भाई को बता दिया, तो भाई बहुत खुश हुआ, बट उसको गुस्सा आया कि हमने बताया नहीं। फिर मैंने उसको समझाया कि भाई देख, इतने सालों से हम अपना जो है ट्राई कर रहे थे, बट negative negative आया जा रहा था, तो इस बार हमने सोचा हम किसी को बताएंगे नहीं, तो मे भी कुछ अच्छा हो जाए। कहते हैं कि लोगों की नज़र वज़र लग जाती है। मैं तेरे लिए नहीं कह रही हूँ, मैंने उसको बोला कि मैं तेरे लिए नहीं कह रही हूँ, बट बाकी लोगों का मैं बता रही हूँ, इसलिए मैं कह रही हूँ कि नहीं बताना चाह रहे थे हम। उसके बाद भाई भाभी तो चले गए दो तीन दिन रुक के। फिर छः सात दिन हुए थे कि मेरी तबीयत ख़राब हो गई। फिर भी मुझे जो है इंजेक्शन वगैरह कंटिन्यू लग रहे थे उस टाइम पे, चेंज होके दिए थे उन्होंने, बट इंजेक्शन मुझे लग रहे थे बैक में भी, और इवन दो दो लगते थे मुझे बैक में ना, और मेरे टमी पे भी लग रहे थे उस टाइम पे। छः सात दिन बाद मेरी तबीयत ख़राब हुई और हमें हॉस्पिटल जाना पड़ा फिर से। जब वहाँ गए, टेस्ट वगैरह किया डॉक्टर ने, तो डॉक्टर ने बोला कि हमें ये वाला इंजेक्शन एक जो है बंद करना पड़ेगा, इसकी जगह हम दूसरा इंजेक्शन देंगे और आपको फुल कंप्लीट बेड रेस्ट करना रहेगा। अभी आप ये मान के चलो कि फर्स्ट थ्री मंथ्स आपका फुल बेड रेस्ट है। फिर दिक्कत आ गई कि भाई कैसे काम चलाएंगे हम, क्या होगा, क्या करें, समझ में नहीं आ रहा था कुछ। तो फिर सोचा कि हम किसको बताएं, कौन हमारे पास आ सकता है। तो जानवी के पापा ने बोला कि हम ना ऐसा करते हैं, हम किसी को नहीं बताते हैं, मैं करता हूँ काम, तो चिंता मत कर, मैं अपने आप संभाल लूँगा। तो आप लोग बिलीव नहीं करोगे, इन्होंने मेरा इतना अच्छा ध्यान रखा है ना। और जब मुझे लगने लगा कि अब तो यार दो महीने हो गए हैं, सुनील इतने दिन से परेशान हो रहे हैं, कुछ करना चाहिए, मैं किसको बताऊँ किसको बताऊँ, तो हमने जो है अपनी मेरे मामा की बेटी, सॉरी मेरी मौसी की बेटी है, मेरी sister cum friend, best friend है वो रेनू, उसको हमने बुलाया उसके बच्चों के एग्ज़ाम्स के बाद। और मैं उनका बहुत मतलब बहुत शुक्रगुजार हूँ जीजा जी की भी, उन्होंने उस टाइम पे उन्होंने उसको भेजा, बच्चों के एग्ज़ाम्स थे फिर भी उसने उन्होंने भेज दिया और वो मेरे पास रुक के गई कुछ दिन और अच्छे से मेरा ध्यान रखा। पर जैसे ही रेनू गई, अगले महीने हमें जो है कोविड की सेकेंड वेव आई थी और मुझे कोविड हो गया। मुझे भी, सुनील को भी, जानवी को भी, सबको कोविड हुआ और हम इतने परेशान थे उस टाइम पे कि इनसे खड़ा भी नहीं रहा जाता था। मैंने देखा है इनको कि मैं बेड पे पड़ी रहती थी और ये सामने किचन में काम करते थे, इनके पैर कांप रहे होते थे, क्या। और फिर भी ये मेरे लिए, मतलब मैं कोविड में थी तो मेरा टेस्ट चला गया था, मुझे कुछ भाता नहीं था, बट बच्चे के लिए मुझे खाना भी ज़रूरी था। तो ये सोचते थे कि ये कुछ खा ले, बस किसी तरह कुछ खा ले। ये डेली जाके फ्रेश फ्रूट्स लेके आते थे। उस टाइम पे डॉक्टर्स ने बोला था कि आप मैंगो खाओ, तो मैंगो मैं इतना ज़्यादा तो खा नहीं सकती थी क्योंकि प्रेगनेंसी थी, बोलते हैं ना कि मैंगो गर्म होता है, तासीर गर्म होती है।
फिर भी ये मेरे लिए फ्रेश मैंगो उस टाइम पे जो भी मेरे को डॉक्टर्स ने फ्रूट्स बताए हुए थे वो डेली लेके आते, मेरे लिए एक दाल बनाते, एक सब्जी बनाते, ये अलग अलग मुझे नाश्ता देते, अलग अलग मुझे कि थोड़ा बहुत कुछ खा ले। फिर भी मैं ना कभी भी मतलब वन चौथाई पीस से, वन फोर्थ रोटी से मेरे से रोटी नहीं खाई गई थी। मेरी खांसी इतनी तेज़ थी कि एक टाइम पे मुझे लगने लग गया था कि भगवान मुझे उठा ले तो मैं मतलब सुखी हो जाऊँ, ये खांसना ना पड़े मुझे बार बार। इतना भयंकर मुझे कोविड हुआ था। और जानवी को हमने नहीं बताया था कि तुझे कोविड है। जानवी यंग थी तो इसने अच्छे से अपने आप को रिकवर कर लिया। और रिकवर जब ये हो गई, इसकी नेगेटिव रिपोर्ट आई, तब हमने इसको बताया कि तुझे भी पॉजिटिव, तू भी पॉजिटिव थी बेटा, ठीक है। उस टाइम पे इसने बोला कि मम्मा अच्छा हुआ आप लोगों ने नहीं बताया, अदरवाइज़ मैं बहुत नेगेटिव हो जाती और शायद मेरी तबीयत बहुत ख़राब हो सकती थी ये सुन के कि मेरे को कोविड है। उसके बाद जो है हमने कोविड को जैसे तैसे मेरी एक महीने तक ये खांसी रही। अब मेरा नेगेटिव हो गया था कोविड सत्रह अठारह दिन में, बट जो है मेरी खांसी नहीं जा रही थी। मेरी खांसी ने बहुत परेशान किया, सब लोग बहुत परेशान थे, सारे रिलेटिव्स के फ़ोन आते थे, सब इतने परेशान थे कि लड़की को इतने दिन बाद तो ये पॉजिटिव रिपोर्ट आई थी इसकी, अब प्रेगनेंसी हुई थी, इतने दिन बाद इनके घर में कोई खुशी आई थी और अब इसको ये कोविड हो गया है। सब लोग बोलते थे बस अच्छे से हो जाए, छोरी ठीक हो जाए, छोरी ठीक हो जाए। बहुत मतलब दिन से ले सुबह से लेके शाम तक मेरे रिलेटिव्स मुझे फ़ोन करते रहते थे, हर कोई हर दिन पूछता था। तो वो चीज़ें मुझे ना मेरे रिलेटिव्स की बहुत अच्छी लगी उस टाइम पे कि सब ने मेरा इतना ध्यान दिया। और वो टाइम भी निकल गया, जैसे तैसे मैं ठीक हो गई। जस्ट जैसे ही कोविड की नेगेटिव रिपोर्ट आई, मैं सबसे पहले डॉक्टर के पास गई। मैंने अपने बेबी के लिए उसकी हार्ट बीट वगैरह अल्ट्रासाउंड करा के सब चेक कराया, पूरा चेकअप हुआ, सब ठीक ठाक था, ठीक है, सब ठीक हो गया। फिर इनका तो वर्क फ्रॉम होम ही चल रहा था उस टाइम पे, बट I think मई या जून में उनको फिर से वापस ऑफिस जाना पड़ा। फिर मेरी सास आई थी मेरे पास कुछ दिन रहने के लिए, वो मेरे पास रही थी। उसके बाद वो भी चली गई थी। फिर से सुनील ने सारा काम संभालना था। आप मतलब ये कह सकते हो कि पूरे नौ महीने इन्होंने ही मेरा ध्यान रखा, सब कुछ मेरा किया। और ये वीडियो में तो मैं ज़्यादा पर्सनल हो गई हूँ, मेरे को जानवी से डांट पड़ सकती है, I am sorry friends, मुझे I think अब स्टॉप करना चाहिए। मेरा सब कुछ अच्छे से रहा। एंड वीरा वीरा का जब नौवां महीना लगा तो उस टाइम पे डॉक्टर्स ने बोला कि जो मेरे बहुत सारे जो ऑपरेशन हो रखे हो रखे हैं उनकी वजह से हो सकता है हमें जल्दी डिलीवरी करानी पड़ेगी। तो वीरा के जो नौवें महीने के थे तीन दिन ही गए थे, फिर हमें ऑपरेशन कराना पड़ा। वीरा हो गई, हम सब बहुत खुश थे।
तो मेरे सास ससुर जो है उनको सेकंड बेटी होने पे दुख हुआ था, बट अब उनको वीरा बहुत अच्छी लगती है। बट मैं, जानवी और इसके पापा बहुत खुश थे कि हमारे घर में छोटा बाबू आ गया है और वो भी इतना क्यूटू सा। और प्रेगनेंसी टाइम पे भी मैं कभी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी इसकी हरकतें जो ये मेरे पेट में किया करती थी। <coughs> सॉरी। तो गाइज़ ये है IVF में ऐसा कुछ नहीं है। और मैं एक मेन इम्पोर्टेंट बात आप लोगों से शेयर करना चाहती हूँ कि जब वीरा हुई थी तो वीरा की जो स्टेम सेल्स होती हैं, I mean जो ओरनाल बोलते हैं या फिर क्या बोलते हैं उसको, प्लेसेंटा जो होती है बच्चे की, जो माँ से जुड़ी होती है, उसमें स्टेम सेल्स होते हैं बच्चे के। और लाइफ सेल नाम से एक कंपनी है जिसको हमने भी I mean हमने उससे उसकी जो भी फैसिलिटीज़ हैं वो ली हैं। उसमें क्या होता है कि वो आपके बच्चे के स्टेम सेल्स जो हैं वो रखते हैं और आगे चल के अस्सी से या सौ बड़ी बीमारियां, कैंसर टाइप भी अगर ऐसा होता है तो बच्चे के उस स्टेम सेल से उनको ठीक किया जा सकता है। तो वो हमने वीरा की रखवाई थी इन केस फ्यूचर में मुझे, जानवी को या इसके पापा को, इसके दादा को, इसकी दादी को कुछ भी होता है ना इस टाइप का, अगर भगवान ना करे ऐसा कुछ हो, तो उस वीरा की स्टेम सेल से जो है, क्योंकि हमारा डी एन ए है वो, तो वीरा की स्टेम सेल से हम उससे ट्रीटमेंट ले सकते हैं और बिल्कुल ठीक किया जा सकता है कैंसर जैसी बीमारियों को भी। तो इस चीज़ों का आप लोग ध्यान रखें, चाहे डिलीवरी नॉर्मल हो या सिजेरियन हो, ये आप एक बार लाइफ सेल के कांटेक्ट में ज़रूर आएँ और उनसे पूछें कि कैसे हम इसको प्रिजर्व कर सकते हैं और क्या क्या इसके फ़ायदे हैं। I think ये सबको लेना चाहिए, क्योंकि आजकल <coughs> जो हमारा खाना है, पेस्टिसाइड्स कितने होते हैं उनमें, इन सब चीज़ों को देखते हुए इतनी सारी बीमारियां हो रही हैं। तो आप लाइफ सेल वालों से बात ज़रूर कीजिए अपनी प्रेगनेंसी टाइम पे, और अपना जो है जो भी पैकेज उनसे लेना हो ट्वेंटी फाइव इयर्स का या लाइफ टाइम का, वो आप ले सकते हैं। वो आपके स्टेम सेल्स को सेवेंटी फाइव ईयर्स तक स्टोर करके रख सकते हैं, ठीक है। तो गाइज ये था मेरा मेरी IVF journey. मैंने छः IVF कराए, इतना दर्द सहन किया, फिर भी मैं पॉजिटिव थी और लास्ट में हमारी वीरा आ गई। जो एक IVF का टोटल खर्चा होता है, अगर हम कहीं आने जाने का हॉस्पिटल वगैरह का लगाते हैं और अपना खाने पीने का लगाते हैं तो तीन से साढ़े तीन लाख लग जाता है। और जो डॉक्टर का रहता है, डॉक्टर और सिर्फ मेडिसिन हम लगाते हैं तो ढाई तक हो जाता है वो, ठीक है। तो I think आप लोगों को मेरी इन्फॉर्मेशन और मेरी बातें अच्छी लगी होंगी। कुछ बुरा लगा हो तो sorry, and thank you so much मेरी वीडियोस देखने के लिए। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you so much guys, bye bye.